वालिये को लालम, शब्द गुरु, सत्गुरु स्री गुरु ग्रीप नवाज, साहिब स्री गुरु करन सामा राई दी पावन पृत्र मकदस को देच जोड़ बैटे महजिस हाजरीन, आउ सब तो पहलना गुर्दे पाशा दी बक्षिश पृत्र फते बलांद करिये स्तकार स है ताखनाजी वाहि गुर्जी का खाल्सा, वाहि गुर्जी की फते, कल प्रकरन दे दुरान जेस विशे नू शोन दा जतन कीता सी, के असी गुरु अर्जन साब दी शहादत दे विचों जोके संगर्ष दे विच, जोके संदर्भ दे विच, जेडा साड़ा संगर्ष है, उते प्रती आजदे समेदे चसी विचार चिंतन के में करना है। उस चालदी हुई लड़ी दे विच आज जड़ा मिनू परबंदक सह बांदे वल्लों विशा दिता गया है। उ है क्या राज करे हैं, क्या लड़ मरे हैं। और असी आज वरतारे नो अठारमी सदी दे विच्चो वेखन दा चतन करना है। कि की कारण है जह उसाड़े केड़े गोंडने, जिन्ना गोंड़े सद्का असी राय देदकारी बन दे हैं। और असाड़ा अठारमी सदी दा सिदक, सबर, सब्सक्राइब शहात्ता, और असारे वरतारे दे विच्चो वेखने असी आज जदे मजुदा दार जड़ने। और असनो अधिन करन दा जदन जरूर करिये कि असी अपने निशाने तो दूर क्यों। क्योंकि अक्सर जदो असी अठारमी सदी देता हास्नो वेखते हैं। सब तो पहला जड़ा सदत्य आंच जन्द है। कि तकरीबन 1710 लेके 1716 तक लगातार छे वार जन्तक तौरते यह ऐलान हुंदा है। कि नानिक परस्ता बा बयंद कतार रसानन है। जित्थे भी गुर्णान कनू मन्नण वाला सिख मिलदा है। उदा सेर्वाड के लेव, ते साठी को लो इनाम लेव। सो जिस कौम दा जन्तक तौर दे उपर, सरकारी हुकमा दे दौरान, छे वरी जन्तक कतल याम करन दा हुकम जारी हुया हुए। ते वो कौम केवल ते केवल 17 सालां दे विच। जून 1716 जून बंदा सिंह भादर दी शहादत हुं दी है। ते अप्रैल 1713 दे विच। सिखान नवाबबी दी पेश का शाजन दी है। केवल 17 साल दे समय दे विच। वो साठी विच केड़े गोण सी। के वो समय दी शक्तिशाली हुकूमतों साठी गेचुकुणा पेला है। जा फिर आज नू असी जेकर आतम चीनन दी काल करिये। ते आज वो गोण जड़े ने की साठी विचु खतमता नहीं हो गए। सो एस सारे विशे नू ताडे नाल संजा करन दे वास्ते नाल ही परबन्दक साहबान दे वनों क्या है यही आसी के कलू कारा। सिख कौम दे उपरवापरे ने कलू कारे। एन्ना कलू का रहा हुए जे॥ साड़ी अठार्वी सदी चनीती ते साड़ीयां पराप्तियां की ने। ते 1984 तो बादसाठी ठीहलाद की नहीं, वह एक्षणा बहुत जुरूरी होएगा कि इनना सारे ही बरतारियां देविच, वख्रेवा किते हैं, ते सांज किते हैं सब्तो पिला तषी सांज दी गाल करी है इनना तिन्ना ही का लूका रहां दे विच सांच इत्वों पर गट हुंदी है कि जदो मी सिखान दा एस वड़े पद्र दे उपर कतल आम हुंदा है शहादता हुंदी हैने ते ओधिच साड़ा एक अंच सिद्धे जा असिद्धे रूप दे विच सरकार दा मददगार जरूर है सारे सिखता जंगला दे विच ने जन तक ताउर दे वपर उना दे कतले आम दा अलान है ते फिर केड़ा आंच है जड़ा असिद्धे रूप छे सिखान दे नाल जुड़दा है ते किते ना किते हो तो हुकुम्मत दा मददगार साबत हो रहा है। मददगार साबत ही नहीं हो रहा है। बलके सिख्खां दे कतले आम देविच वह बड़ी एहम पूमकान वा रहा है। वह दे वास्ते सानुई दे पन्यां देविच। थोड़ा जा पिछे जाके समझन दी लोड़े। कलगीतर पाश्या गुर्गोबन सिंह माराइदा दरबार लगा हुए है। और एक बड़ा सुहिर्द सिख्ख आके कलगीतर पाश्या गुर्गोबन सिंह माराइदे को लो अशीरवाद लेंदा है। ऍभाई सेवा करकीतन काकी करते हैं मैं पाइपरिथी कि और वे संगत भीडलें सेवा करना चो, और ता नाम है पाइपरिथी ते गुर्गोबन सिंह माराज पाई पित्थी नू कहें देने के अनांदपुर साब देविच तहानू सेवा करन दी लोड नहीं एते सब कुछ ठीक चल रहे हैं पर जेकर तुसी माचे दे अलाके चले जाओ ते पाई फेरू जी नू मिलो तहां ओस अलाके देच सेवा दा केंदर स्थापत कीता जाओ पाई पित्थी जी वापस आ जान देने आके पाई फेरू जी नू मिल देने दो तिन जगा देपर रहन तो बाद ओ फिर मानक पेंड देविच आज जो पेंड पाकिस्तान देविच है वो त्यो अपना टिकारणा बनालें देने एसे दरान दो बच्चे उनना देखो लाओं देने ओ कुंगणियां वेच रहे ने दो सकेप्राव ने ते ओ आके उनना नू कुंगणियां खान दी पेश कश कर देने ते ओस वेले उनननू पाई पिर्थी जी केंदे ने के कुंगणियां था मैं खाल वाँ तहड़े कौल पर मेरे कौल तहनू देननू पैसे ने वो केंदे कोई गल नी तुसी खालो सादू सबाहो अस पैसे अंदी लोड भी नहीं फिर ओजान पुझ के प्रिख्या लेन दे वास्ते केंदे ने कि एजनियां कुंगणियां ने एज बेठी हुई संगत दे विच वरतादियों पर पैसा कोई नी मिलेगा कि दोवे प्रावरताद देने ति ओस वेले बड़े सैज दे विच पाई पिर्थी केंदे ने कि जेस तरह दे नाल तुसी संगत दी सेवा किती है ना तो हाड़े दोवां परावां दे कुल राज पाग जरूर हुएगा राज पाग आउंदा है जक्रिया खान दे समें जक्रिया खान दे अबडान देरे जाग अबदल समाध खान देर भार दे विच ए दोवें पराज़ने इनन्दोह नो नौकर परथी का लईा éner जनदा है अब्तुल समद खाम मुलतान चला जन्दा है उसदा बेटा कश्मीर दा गवर्नर सी उसनो लहुर्दी गवर्नर दिती जन्दिया खान बहादर जक्रिया खान उदे दर्वार देचे थोड़े होर उच्चे आओदे ते पहुंच देने ते इनना दो प्रावादे नामने लग पतराए ते चस्पतराए उन समद आ गया है के जक्रिया खान दी मौत हो चुकी है उसना बेटा जाहिया खान लहुर्दी गदी ते उपर बेटा है ते उसने बेटियाई एजन तक तौर ते फिर ऐलान कर देता है के जिनने भी हकूमत दे बागी सिंग ने इनना दे कारकाट बरबाद कर देओ बच्चे कतल कर देओ इतहास नो के ते पढ़न दा जतन करेओ चताली तरान दे तसी हे उस दे समय सिखानों दिते जान दे और ऐसे दर्दनाग तसी हे सिखान दे पांच-पांच-छे-छे साल दे बच्चे आन दे वास्ते कि उनना छोटे छोटे बच्चेयां दे सिरान दे विच लकडा ठोक ठोक के उननों शहीद कीता जान दे ए सारा कटना करम चाल रहे है सिख जंगलाच चले जान दे ने एक छोटी जी चिडी दे विच शेरे पंजाब महराजा रणजी सिंग दादा सरदार चड़ सिंग नईया मेशल दे सरदार पाई मनी सिंग दा पति जा पाई आगड सिंग ते उना तो अलावा पाई निभाहू सिंग ए सारे जंगल दे विच बैठे होई ने ते कुद्रतन अ प्रैल दा वसाख दा महीना आजान दा है ते सारे सिंग आपस चिसला कर देने के क्यों ना गुर्द्वारा रोडी साब जित्थे गुर्णान के दे सच्चे पाच्छा पाई लालो जिनों मेले से के ओस अस्थान दे दर्शन कीते जान क्योंके ओ जड़ा अलाका है उ मलतान दे सुबे दे अधी नहुंदा सी ते मलतान दा सुबा शुरू तो ही बहुत कम जो हो रहा है लहौर सरहांद ए सुबे जड़े ने बड़े सरगर्म रहने पर मलतान जड़ा है शुरू तो बड़ा तिलाजा सुबा रहा है इस से करके जे कुर्ट तसी तहास दे जो एको ते वे उसमें ओस अलाकेच हमला नाहोन दा कार्नमी एही सी के उदुंतलबंडी साबों दा अलाकावी मुलतान दे सुपह अधीन हुंदास ए हिसकर के नाु थे सरहन्द वाले पाँच देने ना लहूर वाले पाँच देने सो सुबाय मुल्तान दा ओस्वले जड़ा गवर्नर है वो लगपत राय दा प्राज जड़ा पाई पिर्थी जिन देता सी जड़े गुरु गोबन सिंग मार आई दे दरवार दे विच्वाई से सिख्वादा ए जथा गुर्दवरा रोडी साफ पाउंच दे उथे लंगर त्यार करना शुरू कर देने ते एक सुईया जाके जास्पात राय नू केंदा है के सिख्वादा एक जथा गुर्दवरा साफ दे कुल पड़ा करके बैठा हुया है ती हो सकता है कि उन्ना दा जान लेके उथे पाउंच दा है ते उथे सिख्वा देनल वारता लाप हुंदी है जे कर परचेन पंथ परकाश नू पढ़िये ता पहला इन्ने लिखती ता उरते सनिहा पे जाके तुस्यत तो चले जाओ उदा जवाब सरदार चड़ सिंग ने लिखती ता उरते पर पे जाके साड़ा तो हाड़े नाल कोई टकरा नी ना असी लाड़न वास्ते आये हैं ना असी लाड़न दी नियत देनाल आये हैं साड़ा केवल ते केवल निशाना इन है के असी वसाखी दा देन गुरू दी हजूरी च मनोना जोने हैं असी कीरतन करना है लंगर त्यार करना है लंगर शेकन है ते फिर असी जंगल च चले जड़ा है साड़ा तो अड़िना टकराक पैदा करन दा कोई अरादा ने पर जास्पत राए जड़ा ओ समेद है कि सेख जड़े ने जवाब दिता है जिठी ची शायद कबरा हों देने शायद डर देने वो फाउजा लेके उस जगा दे पर आजान दे उते फिर सरदार चड़ा सिंग ते कन या मिसल दे सरदार इसनों समझाओं देने कि साड़ा लड़न दा कोई अरादा ने असी ते केवल गुरू दी हजूरी चब साकी दा पुर मनौन आए उते बड़ी एक गुस्ताक शबदावली वर्दा सिख़ा दे वास्ते के इन दधा तुसी इत्व जाना के नहीं जाना जां फिर में तो हाड़े केसां दियां रसीयां वाट गे ता नुगलाम बनावा जो दो केसां दे प्रतिये में दी शबदावली वर्ती जन्दी है सिखां दे मान दे जरू पैदा हुंदा है ते पाई निबाहू सिंग खाथी दे उपर चड़के जास्पत राइदा सिरवाड के जमीन ते सोट देता फाउज इस दी पाजजन दी है जो दो इस दी लाश कार पाँच दी है बिना सिर्तों ते इना दा जड़ा कुल प्रोहित सी वो बद्दो के गुसाईयां दा रहन वाला सी सो ओ जड़ा बद्दो के गुसाईयां वाला कुल प्रोहित है जो दो अंतम रस्मा करन वास्ते होंदा है ति ओ केंदे है कि साड़े मत्द अनसार एद एद यह अंतम रसमानी हो सक दिया क्योंकि लाश पूरी नहीं है सेर नल नी हैगा ओ फिर केंदे ने प्रवार वाले कि असीते सिख्वान दे कोल नहीं जा सक दे ति जेकर तुसी साड़े तारमक प्रोहतो तो जेकर तुसी सिख्खानू बेंती करो ते एदा सेर वापस लेयाओ। ओ जड़ा उनना दा प्रुहत है सरदार चड़ सिंग दे कोल आउंदा है। सरदार चड़ सिंग जड़े ने को केंदे ने के जित्ते हो दा सेर प्यासी वाड़ के सुटे आशी केंदे तुसी ले जा सकते हो। ओ ले जाके जदो अंतम रस्मा कीतियां जान लग दियाने ते ओस वेले उस दा बेटा हर पज राए ते ओदा प्राल लख पत राए। एस सौँ खांदे ने के असी होन सिखांदा नामो निशान खतम कराएंगे। सो एस तो छोटे का लूगा रिदा मुट बजदा है। ते मैं रामब दे विच गया सी के सिद्धे रूप दे जो ओ अंचे शामल जरूर होंदा है। सो लहौर दे विच एस सौँ चुकदा है। ते लहौर दे सिख जड़े ने वह पाई पिर्थी जी जड़े अगो जानशीन ने पाई पगता जी उनना दे कोल जानदे ने। ते वह के इंदे ने के एं तो हड़ा सेवक है तो हड़े वर्दे सदका इनननू राज सत्ता प्रापत होई है तुसी इसनू समझाओ। वह समझाओ उन्दा जतनका अर्दे ने ता लखपत राए उनननों भी बड़ा माड़ा जवाब देंदा है। ते उधों एक बड़ा प्यारा शब्द वर्दे ने बाबा बगता जी कि इन्दे लखपत राए जिस पाणी दे विच ए सम्रथा हुंदी ना क्यों फसल नू पैदा करता है ते ओही पाणी फसल नू बरबाद भी कर सकता है। ते इनू जड़ी राए सत्ता है ना ओस पंथ दे ओस निर्मल चश्मे दे करके बिलिया जी दे विच जो ते नू बार दिता गया पर एक गल याद रखीं के पंथ ने कदी खतब नी होना पर तू जिस सत्ता जो पैदा होया उससे सत्ता दे विच खतम हो जावेगा। खैर बड़े हंकार दे विच सी लहौर आउंदा है अपने पतीजे नू लाएके ते लहौर दियां फाउजा नू लाएके सिखांदा खुरा कोज बटोना शुरू कर दूंदा है। बहुत जादा जन्तक ता ओरते लहौर दे विच उसमें सिखांदा कतले आम कीता जानदा है। उस्तो बाद जड़े सिखांदे जथे ने इस सारे कानू आंदे शांब दे विचे कठे हुंदे ने। ते इनना सारे जथें दी जड़ी अगवाई है। ओकर रहे हैं निन्वाब कपूर सिंग। सरदार जसा सिंग आलू बालिया। सरदार सुखा सिंग फ्ले। एस利त रह पंगी मिसलिय। इस सारे उथें कठे ने। ओद उस सारे वरतारे। नो सम्झण दी लोड है। जिड़ा वरतारा 1746 दे जवाप पर दा जिसम असी छोटा कलू का राखदे हैं होन एजड़ा कलू का रा शब्द है एक ऐसा शब्द है जड़ा वरतारे तों बाद दे विछ होंदे चांदा है नहीं ते बाकी जिनने शब्द ने शहादत, शहीद, साक्का, कुर्बानी, बलीदान ये सुरुतां दे जो पहला आउंदे ने ते बाद दे विच जो दो की वर्तारा वाप परदा है ते असी ओस फ्रेम दे विच ओस परभाशा जो उस नो राख दे के वेखते हैं पर कलू का रहा है कैसा शब्द है मैं बड़े सुरुता नो पढ़दा जतन कीता है एस सिखां दी शब्द आवली जो पैदा हुए है ते वर्तारे तो बाच पैदा हुए है ते जेकर एस दी परभाशा नो वेखणा हुए ता ए ओवरतारा है जो तो कौम दा एक अंच एस सारे नो तुसी जून चरासी तक राख के वेख सकते हुए जो तो कौम दा एक अंच हत्यार बंद संगर्श कर रहा हुए हुंदा है ते सरकार जा हुकूमत उनु कुछां करन दी आड़े विच आप बेगुना लोका नो मी कतल कर देंदी है वो ते एस शब्द का लुका रहा है अवरता जान दे सव ए जड़ा छोटा का लुका रहा है एदे विच शिख्छा हालाद ते शिख्छाँ दी नीती जड़ी है ओ समझन दी लोड है क्योंकि ओधी तो बिदासी जून चरासी दे वरतारे नू समझने सकांगे सिख्छाँ दे एक पासे फाउज है एक पासे जंगल जिनू अगला देती गई है एक पास से द्रिया चड़या हुया है एक पास से बसाउली दियां पहाडियां ने ते उत्थों दे राजे नों पहिल ने सूचित कर देता गया कि हकुम्मत दे बागी आरे ने इना दे उपर हमला करना है सारे पास से दुश्मन है एक पासे दुश्मन तुसी कह सकते हो कि कुदर्ती तौर दे उपर ओ दुश्मन है पाणी दा वहा जी दा किसे ना किसे रूप्च मकाबला कीता जा सकता है पर ओस दिन मी पाणी इना चड़या हुए सी कर डले वाली तौर आजड़ेने वो सारे सिखा उनुका रिंदे के पहला असी द्रया पार करन दा जतन करते हैं तो उसी बात देविचे द्रिया पार करें। ओथ दूमे पर अपने कोड़े, जो द्रिया देविच ठेल देने, दूमे रोड चांदेने, शहादत प्रापत कर चांदेने। होन शिखा दे को लोते हैं, जड़ा रा बचेया है, ओस रा दी शनाकत कर दी लोड़ा है। शहादा हो चुकिया ने तकरीबन साथ जार सिख ओस मैदाने जंग चे जूजदा होया एक दिन चे शहाद प्रापत कर चुका है रात नो सिख सरदार कठे बैठते ने जिनना दे विच्छों कोई सरदार जख्मी हो चुके ने सरदार सुख्छा सिंग माड़ी कंबो के दिलात दे पर तोपदा गोला लग चुका है उनना अपने कमर कसे देना लकोडे दे हन्ने देना लात नो बनने होया है सारे सेख जड़े ने उजख्मी हालत दे विच ने ते रात नो एक मशवरा कर देने असी सारे तकरीबन पंजाब देना सबांध राख दे है ते एक शवर्द असी अक्सर वर्थ दे रहे है होन ता साठी आउन अली पीडिज खतम हो गया पर पराणे बजोर के साठी वर्थ दे हुंदे सी के लड़ाई टाई फाट दी हुंदी है होन जो दो सरदार बैठे ने ते उस थे सरदार जसा सिंग अलू वालिया ते नवाब कपूर सिंग बाकी सरदार अनू के इंदे ने के इंदे असी डेड़ फाट दी लड़ाई लड़नी है बाकी सरदास हरान हो के पुछ देने के के टाइफात दी लड़ाई ता हूं दी है एक येड़ी फाट दी लड़ाई के लिए पहली काल हूं दी है के दुशमन दे अग्गे तुस्ही अपना आत्म समर्बण कं समर्पण कर दें तामी जान बाच गी दूसरी काल है कि दुश्मन उर्वेक के पाज जाओ तामी जान बाज़गी जड़ा अद्धा फट है होंदा है कि तुसी दुश्मन दा मकाबला करना बाकी किसमत दे हाथ है तुसी जिऊंदे हो जाओ तुसी मारे चांदे पर ए समय जदों खाल सा पंथ बैंके अपनी निती नजारत करता है तो ओ केंदे असी देड़ फट दी लड़ाई लड़ांगे देड़ फट दी लड़ाई की है कि अद्धा फट पहला के असी दुश्मन देना लड़ना है पर एथे साड़ा निशानना लड़के शहीद होना नहीं है बरके लड़के केरे देविच्चो निकलना है सही सलामत क्योंकि ओही जड़ी लीडरशेप है ओही अगे खाल सा राईदा मुड़ बन दी है सो छोटे का लुका आ रहे देविच्च करीब 10,000 दे करीब 6 शहीद होन देने जड़े आगू ने उनना दे चो डले वाली ये सरदारा तो बिना बाकी तकरीबन सारे आगू जड़े ने ओबाच जान देने मालवे दे अलाकिस चले जान देने 1746 दे जो एवर तारावा पर जान देने उस तो बाद अभदाली दे हमले शुरू हूं देने ते 5 फरवरी 1720 नुहुंदाय बड़ा का लुगारा हूं जड़ा बड़ा का लुगारा है उधे चे अगवाई ओही कर रहे हैं जड़े चोटे का लुगार चे अगवाई कर रहे थी उनना तो एक सरदार नवाब कपूर सिंग अकाल चलाना कर चुके ने बाकी तकरीबन सारे जर्रेल उही ने पर उत्थे खूब भी एह है कि उनना तो बाद देश जड़े नवे अगों आए होए नौजवान जथेदार ने उननों बकैदा जगा दिती जानती है एक स्पेस जड़ेओ दिती जणती है जड़ेओ जिस हाटे चो कितने किते खत्म होंती जारी कैसी अगली पेडी नू संगर्श्दे वास्ते भी जगा नहीं दे रहे उसमें जो दो वड़ा के लू का रवाब परदा है तो वड़े का लूका रहे देविचे फिर एक अंच शामल है जड़ी मैं अरंब चगाल कीती सी एक अंच ओ देविचे फिर शामल है ओ अंच ओ एजड़ा किते ना किते सिखाँ दे नाल सिधे जान असिधे रूप ज़ुड़िया हुए जेस वेले उस वरतारे नो समझन दी बड़ी लोड है जेस वेले ऐमद शाह अबदाली दिल्ली वालनों हमलावर होके आ रहा है ते माज़ जे दे पिंट वैरो वाल दे कोल सरदार जसा सिंग अलू वालिया सरदार तारा सिंग डल्ले वालिया सरदार चड़ सिंग के सारे सरदार बैठे ने ते सरदार आलू वालिया के इंदे ने के अबदाली दा कैम्प अबदाली दा डेरा साड़े तो केबल साड़े चार को दे है ते असी अबदाली दे हमला करिये सरदार चड़ सिंग के इंदे ने कि सानु हमला नहीं करना चाहिए क्योंकि अबदाली एस वेले साड़े ना लड़नी आ रहे है उँ दिल्ली वाल जा रहे है ते उस वेले सरदारां दी जड़ी नीती है जड़ी तीखन बुद्धी है उसनों समझ़ना बड़ा जरूरी है सरदार जसा सिंग आलू वालिया केंदेने के बेशक एस हमले दे विच अबदाली साड़े उपर हमला आवर होके नहीं आ रहे है उदा निशाना दिल्ली है पर एक गल याद रहे हो के दिल्ली अबदाली दे सामने बिल्ली दे बराबर है दिल्ली दी हुकूमत अबदाली दे के नहीं ठिकेगी ते अगला संगर्श सानु ही अबदाली दे नाल करना पहना है पर जेकर अज असी ओदे उपर हमला करांगे ते सानु ओधी जुद नीती, सानु ओधी शेष्टर, सानु ओधी साथियां दी कोड सवारी ते सानु ओधी रण नीती दी सारी समझ पैसा कदिये सानु हमला करना चाहिए एस गाल दे उपर सेमती हुंदी आए ते सिख जड़े ने ओ हमला कर दे ने आइमद शाह अबदाली दे ओस कैम्प दे उपर बेशक शहाता सिखांदियां भी हुंदीयां ने पर आइमद शाह अबदाली एस लड़ाई दे विच जादा त्यान एस पासे नी लूँदा ओ दिली जाना जाँदा है दिली जेसे ले मरट्यां दे नाल जाँग हुंदीया है तो वी तहास्ता एक वक्षरा वरता रहा है के मरट्यां दे ओस पाणी पादी लड़ाई दे विच खात में तो बात तकरीबन दो दहाके मरट्या ने उच्ची साल एंदी कोशिश नी कीती पर एहमद शाँ अब दाली सिखान दे प्रती वी एही सोच दे समझ बढ़ाई बाइटा है के जेस तरह दे नाल में मरट्या नो खतम कीता सी सिखान दा भी मैं ऐस तरह कतले आम कारदे मांगा ओदे तो बात सिख वी मेरे अगे कुसकन दा जतन जाहिया नी करने के वो अपने आप यही सोच बढ़ाई बाइटा है और ओधी जड़ी सोच है ओधी सोच एक राज पताने दे राजे नो लिखी चिथी तो परगट हुंदी है के राज पताने दा राजा खुद एहमद शाँ अब दाली नो चिथी लेके कह रहा है के एस वरी तुसी साढ़े राज दे विच आके दर्शन जरूर देओ असी नजराने मी पेट करांगे ते असी ताड़ी आओ पक्त भी करांगे ते एहमद शाँ अब दाली उस चिथी दा जवाब देंदा है के एक छोटी जी कौम ते छोटा जा फिरका इना दा सफाया करन तो बाद उस सिखां दे बारे शब्द वरत रहा है के एक छोटी कौम ते छोटा फिरका जड़ा बागी लोग ने इना दा सफाया पूरन तो और ते करन तो बाद मैं बात देविच तेरे नाल कुछ समा बतौन वास्ते आमागा एमद शाह अबदाली वापस जादा हुआ पंजाब दीजड़ी हुकूमत है ओ, ओमैद खान नू दे देंदा है इते अपने बेटे नू शड़दा है ते नूर दीन बाम जाई नाल दे जरनाल नू सोला हजार फ़ॉईड़ ओच दे एक आल केदा है कि तेरा एको यचिवा है कि यस सोला हजार सपायाना नू लेके जदों तक मैं दूज़ा हमला करना है उदों तक तू सिक्खानू खदेड़ देनै तक्रीबन सिखानों खतम कर देना पर एक दुनिया देविच जदो असी बंगला देश दीगाल कर देएं ता ओसमें इतहास देविच असी पढ़ देएं कि बहुत वड़ा आतम समर्पन कि एक अनवे हजार पाकिस्तानी फोज जिड़ी है को एक सिख जर्रैल सरदार जगजी स सिंग अरोडा ते जिनना देनाल जर्मल शबेक सिंग ने उनना दे सामने अपने हथियार राख दिया पर ओदे तो पहला एक तहास दा वड़ा आतम समर्पन ए होया है इस तो पहला है कि जिस विले नूर दीन बाम जाई स्याल कोट दे लाके दे विचे ते महाराजा रणज परदादा सरदार चड़ सिंग शुकर चकिया उस दे किले नू के अरलें दे पहली लडाई दे विची उस दे सोला हजार दे विच्छों चार हजार सपाई मारे जन देने नूर दीन बाम जाई औरता वाले कपड़े पागे किला चट के पाच जन दा तो ओधी बारा हजार पोच जड़ी है ओ सिकान दे सामने आतम संवर्पन का रणू तियार खड़ी है और तुसी इत्क मुसलमाने ता हास कारनू पढ़ो कि इंदा मैं सिकान दी दhooting मान सिखता तो हराना पीडना मैं सिख सरदारा तो बढ़ा हराना कि जे कि ते ऩे बारा हजार सिक किसे मुसलमान अगए सबादे अगए हाथियार शोट रहा हुंदा तो एनने ज़न्त क ताउर्बत कुटल याम कर दे नई sister 2,000 उस उसीका ने सामने सब यज़ार रहा है is ना किसे सिख दा कर रहे हो जाड़े हो ते ना किसे दी फसल हो जाड़े हो एवी एक बहुत वड़ा उस समय दा आतन समर्पन है जड़ा इता हास देविच सानों नहीं पढ़ाया जन्दा क्योंकि मैं बार बार एही समझा उन्दा जतन कर दे है कि साड़ा अकैडमिक लेवल दे उपर इता हास जड़ा बिलकुल खतम कीता जा रहे हो ना साड़ी स्कूली विद्ध्या देविच इता हास पढ़ाया जा रहे है ना साड़ी युनिवस्टियां देविच ते ना साड़ीयां सेक्सन्स थामान देविच इतहास दा खोज का आरज तकरीबन कैसा देखे कि विश्राम चेन लगा हुए है इतहास दी खोज दी परविर्ती जड़ी है उस साड़े विच्छ लगातार खतम होंदी जा रही है सो ए इतहास दा ओवड़ा आतम समरपन है जिनने अबदाली दे पैरा हिटो जबीन कर देती होन अमर्द शाह अबदाली जड़ा है ओ दबारा आउन दी त्यारी दे विच्छ उद्रों सेख सरदार जड़े ने एक सरबात खालसा कर देने तो ओस सरबात खालसा देच ए फैसला लेया चांदा है कि सब तो पहला जेकर असी अपने निशाने देपर काइम रहना है जितों मैं गाल शुरू कीती सी क्या राज करे हैं क्या लाड़ मरे हैं कि जेकर शहादत ते समरपन दे फलस्फे दे विच्छ उसलतनत नो पैदा करना है ता फिर सब तो पहला जेड़ा पिशले वरतारिच वापर चुका है कि जेड़ा अंच तो हाडे नाल सिद्धे रूप्च जुड़या हुंदा है ते जेड़ा गदारी करदा है सब तो पहला ओस्मुस होदना पवेगा यह सरबात खालसा दा फैसला है कि जेड़ा अंच जेड़ा उन्नु खतम करना बड़ा जुरूरी है जेड़ा सिद्धे रूप्च संगर्षवाली तेरदे नाल जुड़या हुंदा है पर कितेने किते हो संगर्षदा नुक्सान कर रहा हुंदा है सो पहला जेड़ा निशाना सिद्धे वलो मिथ्या जन्दा है वो जंड़याले दा अकल दासनरंजनिया हुंद एपाई हैं दा आलजी देखांदांदे विच्व है सिद्धे परवारां दे नाल गुरू साह बांदे नाल जुड़या हुया परवारा पर हुकूमत दा मुखबर बन चुका है जेसे वेले सिख जन्ड़याले नो के रापाउंदे ने ते उसे वेले अकल दासनरंजनिया जड़ा जन्ड़याले वाला है वो अपने एक कासद नो एक मसंजर नो अबदाली तक पेज़दा है ते एमद शाह अबदाली उदरो आ रहा है ते एक तकरीबँन लहौर तो पिछ्छे जड़ा जाकर उननों मिलता है ते कहिंदा है कि तुसी जल्दी तो जल्दी जन्ड़याले जाकर सिख ने किरा पाया है ते सारे सिख जन्ड़याले जाकर हमला करो ते सारे सिखा नो खतम किता जा सकता है सारे जर्नायल होते ने सरदार चड़त सिंग होते ने जसा सिंग अलू वालिया होते ने जसा सिंग रामगडिया होते है डल्ले वालिय सरदार होते ने सरदार करम सिंग होते ने सारे जर्नायल होते ने इननों ओते एक कोई हमले चे खतम कीता जा सकता है एमद शाह अबदाली जदो चलता है ते होन तुसी ख्याल करो कि उज़ादे नाम दे पर लोका नों कठे करता है ते जड़े सुनेहे जान देने ओए सुनेहे जान देने के एक कौम नों खतम करना है ओदा एक रिष्टेदार सी नासर खान नासर खान कलाद शाहर देवच जाके अपने उस्ताद काजी नूर महमद नू जड़ा ओस हमें एक राइटर सी उधी कताब भी मिल दी है जंग नमा काजी नूर महमद परशियन देवच या फारसी देवच वो जाके काजी नूर महमद नो केंदा है केंदा काजी सब साड़े नाल चलो तुसी मेरे उस्ताद हो मैं कलाद शेहर देच तो हड़े को लो पड़े हैं तुसी साड़े नाल इस करके चलो के एस वरी शाह जिस महिमद उपर जा रहा है वो दे विच एक कौम नो पूरी तरा दे नाल खतम कर देना है वो दा नाम ते होएगा कताबा दे विच के तुर्का ने एक कौम नो खतम कीता सी पर एस वरी शेह उना दा निशान नहीं छड़ना काजी नूर महमद भी उस दे नाल होंदा है काजी नूर महमद सिक्खा दिया है ते एमद शाह अबदाली दिया लड़ाईया नो वेकदा है लड़ाई दी गालकारन तो पहला उदी लिखदी गालकारनी बड़ी ज़ूरी है जो दो सिक्खा दिया सारी लड़ाईया नो वेकदा है तो सारी अपनी रजना देच सिखा दे वास्ते शब्द वरता है साग, कुत्ते, कै सिख कुत्ते ले, अखीरते जाके ओधा कि चैप्टर है, उस चैप्टर दा नाम है वसफ ए सगा, वसफ क्या जन्दा तरीफ, तरीफां दी बहु गिंटी, वसफ, वसफ ए सगां देविच कर दा है, कि जन गर जवाँ अस्त वाँ अस्त पीर, कि अन्दा हुन मैं, कुत्ते आं दी तरीफ दत्कन लगां ताहनों, ते जदो दासरिया अपने मदरसे दे विच्च, अपने वधियार थियानों, ते नाल एग्जेंपल बड़ी वधिया देंदा, उस किताब चे पढ़ भी चूट नहीं है, जे मेरी गलते विश्वाश ना हुवे, ते एससे इकलात शेर दा, तेन सो पठान सिखांदे को लों को टखा के आया, तुसी ओदे को जाके तस्दीक कर सक देओ, के जेडी गल मैं कैन लगाँ, अन्तम सच्च है, ओ फिर शुरूआत कर दा है, कि इन्द के शब्द वर्द है, पर केंदा जदो मैननों मैदाने जाएंगे जाएंगे लड़ते वेख्या, ते फिर मैनों एंज लग गया कि इन्नों कुते नहीं किया जा सकता, बामादाने मर्दा जो शेरां दलेर, इन्ना दे सामने ता शेर भी कोई हस्ती नहीं राखते, इन्नों क पीर, बगो जंग बढ़िया बरो गोशागीर, ओ कि इन्ना तुसी इन्नों आपने तहास दे सामने एनलाइज करके वेखो, इन्ना तुलनात में करके वेखो, कि असी हमलावर होके कि ते जाएंगे, ते दुशमन दी औरत जयां बच्ची साड़े हाथ आजाएंगे, ते कि अमन दी भी सिख्खां दे हाथे चला आजावे, ना ओ असाफ लोट देने, ना ओ इज्जत लोट देने, कि इन्दा ए उन्ना दी बहादरी दर आजाए, कि जन गर जवाँ वा अस्त पीर, बगो जंग बढ़िया, बरो गोशागीर, एमद शाअ अबदाली आउंदा है, ज़ध उ सिख्खां उने एक खबर मिल दी है, कि आईमद शाअ अबदाली आगया, ता सिख जन डेना के राजचों के देने, ति आउन अन्तम लड़ाइ दे वास्त ए तिह आर ने, ते उस अन्तम लड़ाइ दे चैप अन्तम निशान्ना मेत्ले आजन्दा, के राज करें, क लड़ मरें, इन शानना मेथ लिया जाना है कि असी होन एक फैसला को न जांग लड़नी है ते ओधे वास्ते जरूरी है कि असी अपने परवार बज़र्ग ते बच्चे जड़े ने उम मालवे दे अलाके चछड़ दी है कि परवार बज़न असी अपने परवार बज़र्ग दे नाल जूचांगे मैदाने ज़र्ग दे विज़ उपने परवारा नो लएके जो तो मलेर कोट ले दे गोल पहुंच देने ते मलेर कोट ले दा ओस ले दा नवाब जड़ा है पीखन खान, सरहांद दा जैन खान राएपुर्दा लक्षमीन राएण उद्रो लहौर दे जर्णेल जड़े उथे पहुंच चुके ने जिना दे शाव ली खान, तहमासब खान जहान खान, तैमूर खान नासर खान, मुर्था खान वडैच इस साड़े जड़े जर्णेल ने एकठे हो के इसला कर देने के सिखाँ दा दाला आ रहे है ते असी जड़ा इन दा कतले हम करना है उद्रो अहमद शाव अबदाली लहौर पहुंच दा है उन्हों सुनिहा मिलदा है के सिख जड़े ने ओ मलेर कोट ले दे अलाके दे विच ने ते एमद शाव अबदाली उससे विले सुनिहा पे इदा है के मैं जिन्दी मी जल्दी हो गया उत्थे पहुंचूंगा पर मेरे पहुंचन तक तोसी सिखाँ दे जथिया नो इत्थे लडाई दे विच उलजा के रखना है कि आमद शाव अबदाली पांज फर्वरी नू स्वेरे स्वक्ते ८ौंच पहुंचन था ह workflows फर्व्री करी नो पहुंचन था है पहल Ça सिख्टा दे उपर कोपर ने पिंडि ते ज appelle ज Zus न करके उस हमदे जार गेंटी लिखी है पर जादा सुरूत के इंदेने कि सब्त वाद नुक्सान सड़ा पहले हमले देच होया क्योंकि उदो त्यार निसी सिख उदो को निशाना सी कि ऐसी लाड़न वास्ते नहीं आए ऐसी परवारा नो पहला इसे सुरक्षित जगाते पचोना है बात देव सो ओस वेले बुझ्जा जड़ा हमला हुंदा है उदो तक एहमद शाह अवदाली पहुंच चुका है कुटबा बामणियां पेंड देविच उद थे फिर कह सकने है कैसी एक कमसान दी जांग हुंदी है ओस जांग दी अगवाई कार रहे ने सरदार जसा सिंग आलू वाली ह चालदी होई लडाई देविच एद दुजी कटना है पहली कटना मैसान जी की इती सी छोटे का लुका अरदी जित्धे जोदी नीती एपनाई जांदी है के डेड़ फाट दी जांग लडांगे हुंद एथे जर्नायल आपस्ट सलाह कर देने के एहमद शाह अवदाली चुका है ते असी लडना के में हैं एक सरदार सलाह जंदा है के आप हो आपनी मिसल दे अलाके वंड लीए ते आप हो आप अपणी मिसल दे जड़े जर्नायल ने ऑप पो आप अपनी मिसल दी रख्या करनदे वास्ते आओ जित्दन G Globe लादाएगे पर सरदार जसा वड़ा है, दूश्मन संजा है, जड़े आपसी तफरकात ने खतम करते हैं, अपस ये कोई मतपेद ने हैं, आसी अनना दे बारे बाच गालबात कर सागते हैं, पर फिल हाले वेखो के सड़ा दूश्मन वड़ा है, आपसी मतपेद बिल्कुल पला दे, इस महाल चे कमी आई ह कि तर दुश्मन्त भी पता है पर असी अपने अपसी मथ पे पलाऎ के सिंचे दुश्मन दी शनाखत करंदे विच निकाम रहे शो सबये शाधे जर्रॉनाला देज विश्मर्पन न एंक कि एक जर्रॉनाल ने कह देता तो उससे विले बाकी जरनायल उसे गाल नो मन दें जांग शुरू हुंदी है सिख जड़े ने एक गोल के रेदे विचे लड़े ने तो उसके रेदे विचे लड़े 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 एक वरी सरदार जसा सिंग अलू वालिया अहमद शाह अब दाली दे बिलकुल कोल पहुंच जांदे ने इस दा जिकर तवारी गुरू खासा दे जगिया नी गयान सिंग ने कीता है तो जाके उसनों वंगार दे ने के इन दे ओ ऐमद शाह तो बाकी उनों क्यों मरवा रहे हैं जे तो एनने अपने आपने मैदाने जंग दा सूर मा समेंदा है ते तेरे सामने जसा सिंग अलू वालिया खड़ा है कर मकाबला मेरे ना इतहास करके इन देने के उस तो बाद एमद शाह अब दाली ने जांगदी अगवाई निकीती मलेर कोट ले जाके बैठ गया उस तो बाद जांगदी अगवाई मुर्तजा खान वडैज कर रहे है जहान खान कर रहे है तैमासप खान कर रहे है लक्षमीन राइन कर रहे है जैन खान कर रहे है पीखन खान कर रहे है सारे पासे तो सिखांदा के रा तोड़न दे वास्ते हमले हो रहे ने पर दपैर तो बाद एमद शाह अबदाली जड़ा वो सिखांदे सामने नी आया वो अबदाली जड़ा केंदा सी के कोज केंटे आंदे विच कोज़ पैरान दे वेचे एक कौम नो खत्म करके मैं अराम करना है तो उनों सिखाने समने आउन दी हम्मत नहीं कर रहे है एस दे दुरान आग्गू की हुंदा है उन एक अल समझिए जेड़ा ओ समें संगर्शदा आग्गू है उने सरदार जसा सेंग आलू वालिया जिननों बाकी मिसलां दे सरदाराने उस जुद्धी कमान सौंपी हुई है स्वेर तो जांग लड़ रहे हैं दपैर दे समें जो दो दुश्मन चीके एरजान देने ते कोडा थाके जान दे अक्सर जानवर है स्वेरदा ना दाना ना पानी जिस तरह बाकी से खुखे लाड़ रहे हैं उसे तरह उन दे कोड़े भी है से तरह ने कोड़ा एक जगा ते रोक जान दा है सर्दार जसा सिंग अलूज ये था झाड़ा नहीं रह ना कर でज़त है एक जटार कारता है ते शस्वेध अका सिंग इस ता बहुत प्यारा जिक्र पंदर का चार ना कीता है ओके इंदा गुरमक सिंग, मेरे कोडे नो के रेचो बार ना कर दी, मैं लड़के के रेचो निकलूँगा ओके इंदा के सिंग सुने हमको करे ठठा, कोडा को दाये जसा सिंग नठा कि ते दुशमन ए ना समझे, के जसा सिंग अलू वालिया जान बचवन दे वास्ते के रेचो लिकलिया सिंग सुने हमको करे ठठा, कोडा को दाये, जसा सिंग नठा क्या मुख लाए, बैठे दिवान करे, सिख मश्करी आन, पंथ हमको पाथ्षा बनायो तुम चाहत गीदी खवायो, के इंदा मैं कौम दा आगूँगा मैंनों कौम ने सिल्तान कौम किया है, ते मेरी जुम्मे बारी बन दी है के मैं मैंदान जंग जो जूज के निकलूँगा, मैं जान बचवन वास्ते नहीं निकलना हूँ गैला पेंड़ेच जाके, उदों तक सिख था तीहजार नुकसान हो चुका है इदे बराबर अबदाली दी फौईदा नुकसान मी हो चुका है पर अबदाली दी फौज जड़ी है, ओ अपना होसला चढ़ चुकी है पर इन्ने वड़े नुकसान तो बाद जीदे बारे साड़े सुरोत के इंदे ने लोग कहें सेख सब गया मारा पर इन्ने वड़े वरतारे तो बाद जीड़ी ओ ओस रात नुँ गैले पेंड़ दे विच पाणी दी ताप देख लो के अरदास का अरदे ने न ओस शबद दे विच ओस निशाने नु समझनदा जतन करिये के राज करे हैं के लड़ मरे हैं और अरदास का अरदे ने तात खाल सा रहे गए हो गए हो सो कोट गवाए पाच्छा जिनने एक शहीद होने सी होगे जिनने बज़े है ये स्वेरे मैदाने जंग चे जूचन गे पर होन दुश्मनी वापस चला गया फोजां वापस मुड़ गियां ते ऐमद शा अबदाली होन ए सोचदा है होन असी आज़ दे वरतारे नो दो चार मिंटांच समझन दा चतन करिये सिखान निशाना की हैं एमद शाओ अबदाली आपने एक कासद नो बाबा आला सिंग आपना वकील नानू सेंग है घ्रे मताली होना कोल प्युश्ऻने ते अबदाली सिखानो पेशकष करता थै कि अधा के सिखान दे जर्र्नेलां दे कोल मेरी पेशकष लेके जाओ कि कासद अगो सिखां देवलो पांच सेग बैठे ने इस देपर सलाव मश्वरा करन दे बारे हैं हुण एया कि इन्ने वड़े कतले आम तो बाद असी अपने निशाने दे परती को तो नड़ा पान नी रख्या है हुण अबदाली पेशकर कर रहा है कि तुसी मेरे ताज दो सविकार करो मैं तो हड़ा राज सविकार करता है तुसी बादशा मेनो मालो एस अलाके देविच नवाबी लेलो हकूमत लेलो ना तो हड़ा बच्चे आदा कतले हम हुएगा ना तो हड़ा कतले हम हुएगा ना तो जंगला चरेना पवेगा ओधी इवजाने डेविच तुसी हाडी सोणी अपनी फसल दा छेवा हिस्सा मेंनू देदया करो नजराने डे रूप बेच ते तुसी इस अलागे चे राज कर सकते हो हूँ पर सिक जड़ेल जड़े ने जो थो इस पैशकफ़त दो प्रवचार कर देने न Carney saadha निशाना यह नही था है लिए कि नही नहीं साडा निशाना था ते जड़ा फिर ओजवाब लिखती ता और ते एमद शाह अबदाली नो पेई देने उस ते कास्त दे हत उसनों सरदार सुन सिंग सीतल ने बहुत प्यारा लिखिया है उके इंदने साड़े वल्लो शाह नो कह देना जाके तुसी सनेहा लेके आया सी ना कि ता जुस दा ते राज तो हड़ा उन साड़ा सनेहा जाके तुसी अपने बाश्या नो दे दे देओ साड़े वल्लो शाह नो कह देना जाके मिलांगे उसनो राण वेच हाथ ते गो ठाके शर्ता लिखांगे रातनाल खैबर कुल जाके शाह नजराने साथो पालदा यो इन मनाके पर शेर ना जिउन दे सीतरा ना कना थपुआ के गल राज दी नहीं है गल जान बचाउन दी नहीं है गल ते गुलामी दे अजादी दी है सो ओ समय दे विच जिड़ा सड़ा निशाना है असी ओ दे परती बड़े सुपष्ट से जून चरासी दे वरतारे तो बाद की होया है कि असी एमेदिया जड़िया पेश कश आउंदिया रही है कदी किसे समझा होते दे नाम दे उपर कदी रजीव लोंगो आ समझा होता असी ओनना पेश कशा दे विचे फास्दे रहे है ते अपने मूल निशानने वाला असी अपना त्यान के अंदरत नहीं कीता और एक जटोसी दो कलूका रहे हैं ते सारे वरतारे नो बेखोगे ते फेर ता नो जून चरासी नो समझना बड़ा सा उखा लगेगा के जून चरासी दे विच भी सिखा दा एक अंच ओ है जड़ा हकूमत दर दे उपर है दूसरी काल जड़ी साड़ी लीडर्शिप है ओधा जड़ा निशानना है ओधे प्रतीतु नदला पाने है सपश्टता नहीं हैगी तीसरी काल जड़ा के बार बार पेश कश दे विच फास देने और चौत्ती सब तो एहम काल जड़ा है के साड़े विच ओ मिसला वाला करदार खतम हो गया के संजे दुशमन दी शनाखत करके संगर्श दे विच आपसी वाड़नों चाड़ देना अजे तक असी ओछड़नों त्यार ने सो गुरू किरपा करे असी इनना वाप्रे होई वरतारयां दुश जी नों समझन दा जितन जरूर करिये वकत मेरा समापत हो गया इन्याक बेंतियां परवान फते दिसांज, स्तकार साहता अखना जी वाहिगुर जी का कालसा वाहिगुर जी की फत्र